नमस्कार, मेरा नाम दीपांशु कुंवर है और आप इस वक्त JJN News देख रहे हैं। गर्मियों का मौसम आते ही पर्वतीय क्षेत्रों में आग लगनी शुरू हो जाती है और ये आग इतनी खतरनाक तरीके से लगती है कि इसे रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है। अभी बेताल घाट के जंगलों पे आग लगी हुई है और ये आग लगातार फैलती जा रही है। क्या कारण है कि जंगलों में आग लगती है? जी हाँ, जंगलों में आग लगने की शुरुआत के पीछे ज़्यादातर इंसान का ही हाथ होता है। उत्तराखंड में चीड़ के पेड़ ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं और चीड़ के लीसे और उसकी पत्तियों में आग जल्दी पकड़ती है। पिछली बार भी एक न्यूज़ बड़ी तेज़ी से वायरल हुई थी। होता क्या है कि पेड़ों के पत्ते सूख कर ज़मीन पे गिर जाते हैं, जिसके कारण उस जगह घास नहीं उग पाती। इसलिए उन पत्तों में आग लगा दी जाती है ताकि बरसात के बाद उस जगह जो है घास अच्छी तरह उगे। बीड़ी, सिगरेट या खेतों में जलाई जाने वाली आग अतिरिक्त घास भी इसी चिंगारी का काम करती है, जिससे पूरा जंगल जलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। कई बार ये आग बिजली की तारों से भी पैदा होती है। आंधी आने पर जब जंगलों से गुजरती बिजली की तार आपस में टकरा जाती है तो उसके कारण पैदा हुआ स्पार्क आग का एक कारण बन जाता है। इस ऋतु में पशु पक्षी अपने बच्चों को जन्म देते हैं, पेड़ों में कोपल आने शुरू हो जाते हैं, लेकिन इस आग के कारण सब कुछ जल के राख हो जाता है। पिछली बार नैनीताल हाई कोर्ट ने इसे गंभीरता से लिया था और चाल खाल बनाने के निर्देश भी दिए थे, लेकिन गर्मियों की शुरुआत में ही इस तरह से जंगल में आग लग जाना कहीं ना कहीं चिंता का कारण है। इसका समाधान है सिर्फ सावधानी, लेकिन हाँ, मिट्टी में नमी की मात्रा को बढ़ाना भी एक स्थायी समाधान हो सकता है। दुनिया के सबसे बड़े वर्षावन साल 2019 में कई सप्ताह तक जलते रहे जंगल और जनवरी से अगस्त 2019 में 2018 की तुलना में बयासी प्रतिशत ज़्यादा आग लगने की घटनाएं जो है सामने आई। सिर्फ अगस्त महीने में ही आग लगने की तीस हज़ार घटनाएं सामने आई थी। हालांकि पिछले वर्ष कोरोना महामारी के कारण आग ज़्यादा नहीं लगी, क्योंकि ना ही लोग घर से बाहर निकले और ना ही जंगलों में आग पनपी। इनमें से अधिकांश आग उन किसानों ने लगाई जो खेती और जानवरों के लिए जंगल साफ कर रहे थे। आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए JJN News.